skanda movie का Hindi OTT release date, Skanda movie का Hindi box office collection, Leo movie के हिंदी वर्जन के लिए एक बहुत ही बड़ी बुरी खबर, मार्टिन मूवी से ऑफिशियल अपडेट, ऐसे और भी इंटरेस्टिंग अपडेट। स्वागत है आपका Friday Update के एक नए एपिसोड। पहले हम बात कर लेते हैं कुछ मूवीज के रिलीज डेट के बारे में। इस लिस्ट में पहला मूवी है सांदेव। इस मूवी के रिलीज डेट को पोस्टपोन कर दिया गया है। अब ये मूवी आपको दिसंबर के महीने में देखने को नहीं मिलेगी। अब ये मूवी आपको अगले साल तेरह जनवरी को देखने को मिलेगी हिंदी के साथ और भी लैंग्वेजेस में थिएटर्स में, क्योंकि दिसंबर के महीने में सलार मूवी आ रही है, इसलिए इस मूवी के रिलीज डेट को पोस्टपोन किया गया है। इस लिस्ट में अगली मूवी है बागलम। ये मूवी तेलुगु में हिट हुई थी। ये मूवी आपको हिंदी में स्वजन के नाम से तेरह अक्टूबर को शाम को सात बजे देखने को मिल जाएगी जी अनमोल के टीवी चैनल पर। इस लिस्ट में अगली मूवी है रवि तेजा की मूवी ईगल। ये मूवी आपको अगले साल तेरह जनवरी को देखने को मिलेगी थिएटर्स में। ऑफिशियल पोस्टर को आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। Miss Shetty and mister Polishetty के हिंदी वर्जन को अब नेटफ्लिक्स पर अवेलेबल कर दिया गया है। दो हज़ार बाईस की blockbuster romance and comedy movie Thiruchitrambalam अब हिंदी में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अवेलेबल हो चुकी है। मिस्ट्री ड्रामा मूवी के थर्टीन अब हिंदी में सिनिकॉन मूवीज के यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल हो चुकी है। नित्या मेनन की एक नई सीरीज मास्टरपीस आपको हिंदी के साथ और भी लैंग्वेजेस में देखने को मिल जाएगी पच्चीस अक्टूबर को डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर। अब हम बात करते हैं जूनियर एनटीआर की आने वाली मूवीज के बारे में। इस लिस्ट में पहला मूवी है देवरा। अपडेट ये है कि ये ऑफिशियली अनाउंस हो चुका है देवरा मूवी दो पार्ट में रिलीज होगी। हाँ फ्रेंड्स, पार्ट वन मूवी आपको पाँच अप्रैल दो हज़ार छब्बीस को देखने को मिलेगी हिंदी लैंग्वेज में, और उसके बाद आपको देवरा मूवी का पार्ट टू भी देखने को मिलेगा। अगली मूवी है एन टी आर थर्टी वन। कल शाम को ये ऑफिशियली अनाउंस कर दिया गया है कि N T R thirty one movie की शूटिंग अगले साल अप्रैल के महीने में शुरू हो जाएगी और ये मूवी आपको दो हज़ार पच्चीस में देखने को मिलेगी। बात करें जूनियर एनटीआर एंड ऋतिक रोशन की मूवी वार टू के बारे में, तो इस मूवी के मेकर्स इस मूवी को छब्बीस जनवरी दो हज़ार पच्चीस में रिलीज करने का प्लान कर रहे हैं और कुछ न्यूज है कि इस मूवी का बजट एक सौ पचास करोड़ हो सकता है। अगला अपडेट है रेबल स्टार की मूवी सलार से। आपको पता ही होगा कि ये मूवी बाईस दिसंबर को रिलीज होने वाली है। तो कुछ न्यूज निकल के आ रहा है कि इस मूवी के दो ट्रेलर को रिलीज किया जाएगा। पहला ट्रेलर आपको तेईस अक्टूबर को प्रभास के बर्थडे पर देखने को मिलेगा और सेकंड ट्रेलर आपको मिड दिसंबर में देखने को मिलेगा। अगला अपडेट है थलाइवर वन सेवेंटी मूवी से। इस मूवी के सभी कास्ट का अनाउंसमेंट हो चुका है। आप कास्ट के फोटोज को वीडियो को रोक के देख सकते हैं और इस मूवी की पूजा भी कंप्लीट हो चुकी है। पूजा से कुछ फोटोज को भी आप अपने स्क्रीन पर देख लीजिए। इस मूवी में म्यूजिक देने वाले हैं अनिरुद्ध। बात करें कुछ डिटेल्स के बारे में तो कुछ न्यूज है कि इस मूवी में आपको रजनीकांत सर पुलिस ऑफिसर के रोल में दिखाई देंगे, फहद फासिल आपको इस मूवी में विलन के रोल में दिखाई देंगे, मंजू वारियर आपको इस मूवी में रजनीकांत सर के वाइफ के रोल में दिखाई देंगी और रितिका सिंह आपको इस मूवी में पुलिस ऑफिसर के रोल में दिखाई देंगी और राणा दग्गुबाती भी इस मूवी में एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हैं। कास्ट की डिटेल को देख के कौन कौन इस मूवी के लिए एक्साइटेड है हमें कमेंट पर बताना। अगला अपडेट है लाल सिंह मूवी से। ये मूवी आपको अगले साल संक्रांति पर देखने को मिलेगी और इस मूवी में आपको रजनीकांत सर का एक कैमियो देखने को मिलेगा। अगला अपडेट है एल टू ई मूवी से। इस मूवी के लीड रोल में आपको दिखेंगे मोहनलाल सर। इस मूवी का लॉन्च हो चुका है, यूट्यूब पर एक वीडियो को भी रिलीज किया गया है, आप सर्च करके देख सकते हैं। इस मूवी की प्रोडक्शन कंपनी है लाइका प्रोडक्शन। इस मूवी को डायरेक्ट कर रहे हैं पृथ्वीराज सुकुमारन। ये मूवी एक बड़ी पान इंडिया मूवी होने वाली है, तो ये मूवी आपको डायरेक्ट हिंदी लैंग्वेज में भी देखने को मिलेगी। इस मूवी के शूटिंग को 5 अक्टूबर से शुरू कर दिया गया है। अगला अपडेट है रामचरण की मूवी आर सी सिक्सटीन से। कुछ न्यूज है कि इस मूवी में फीमेल लीड रोल के लिए रवीना टंडन के डॉटर राशा थडानी को लिया गया है। इस मूवी में म्यूजिक देने वाले हैं ए आर रहमान। रिसेंटली इस मूवी के मेकर्स ने एक फोटोशूट भी किया है। अगला अपडेट है थालापति विजय की नेक्स्ट मूवी थालापति 68 से। अपडेट ये है कि 2 अक्टूबर को इस मूवी का ऑफिशियली लॉन्च हो चुका है और 3 अक्टूबर से इस मूवी के शूटिंग को भी शुरू कर दिया गया है। इस मूवी के फीमेल लीड रोल में आपको दिखेंगी मीनाक्षी चौधरी। इस मूवी को डायरेक्ट कर रहे हैं वेंकट प्रभु। इस मूवी के मेकर्स इस मूवी को अगले साल 2026 में रिलीज करने का प्लान कर रहे हैं। अगला अपडेट है आइलैंड मूवी से। इस मूवी के टीजर को रिलीज कर दिया गया है, आप यूट्यूब पर सर्च करके देख सकते हैं। ये मूवी आपको अगले साल संक्रांति पर देखने को मिल जाएगी थिएटर्स में। अगला अपडेट है नानी 31 मूवी से। इस मूवी को डायरेक्ट कर रहे हैं विवेक आथराय और कुछ न्यूज है कि इस मूवी में फीमेल लीड रोल के लिए प्रियंका मोहन को लिया गया है और इस मूवी में म्यूजिक के लिए ए आर रहमान से बात किया जा रहा है। अगला अपडेट है जयम रवि की मूवी जे आर थर्टी थ्री से। इस मूवी के फर्स्ट शेड्यूल के शूटिंग को अब पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया गया है। इस मूवी का ऑफिशियल अनाउंसमेंट आपको इसी महीने ही देखने को मिल सकता है। इस मूवी में म्यूजिक देने वाले हैं ए आर रहमान। इस मूवी के फीमेल लीड रोल में आपको दिखेंगी नित्या मेनन। ये मूवी एक रोमांस कॉमेडी मूवी होने वाली है थिरुचित्रबलम और 96 मूवी की तरह। इस मूवी के सेकेंड शेड्यूल के शूटिंग को इसी महीने के एंड तक चेन्नई में शुरू कर दिया जाएगा और जयम रवि भी शूटिंग ज्वाइन करने वाले हैं। अगला अपडेट है लियो मूवी से। इस मूवी के हिंदी ट्रेलर को रिलीज कर दिया गया है गोल्ड माइंस पर। इस मूवी में थालापति विजय को वॉइस ओवर किया है कॉमेडियन कृष्णा ने। फ्रेंड्स, जिस चीज का डर था वही हुआ। इस मूवी के प्रोड्यूसर्स ने यह कंफर्म कर दिया है कि इस मूवी का Hindi version Inox, PVR and Cinepolis में रिलीज नहीं होने वाला है, क्योंकि इस मूवी के ओटीटी डील को 28 दिन का किया गया है, इसलिए यह मूवी सिर्फ सिंगल स्क्रीन थिएटर्स में ही रिलीज होगी। लियो मूवी के प्रोड्यूसर्स को ऐसा नहीं करना चाहिए था। हमें बहुत उम्मीदें थी कि यह मूवी हिंदी में बहुत ही ज़्यादा कलेक्शन करेगी, लेकिन अब इस मूवी को हिंदी में स्क्रीन ही नहीं मिलने वाले, तो ये मूवी क्या खाक कलेक्शन करेगी। आपको पता ही होगा कि jailer movie and Kushi movie के साथ भी वही हुआ था। इन दोनों मूवीज का डील 28 दिनों का हुआ था, इसलिए इन दोनों मूवीज को आयोनेक्स, पीवीआर एंड सिनेपोलिस में स्क्रीन नहीं मिले थे और ये दोनों ही मूवी हिंदी में कुछ खास कलेक्शन नहीं कर पाई थी। तो देखते हैं लियो मूवी सिर्फ सिंगल स्क्रीन में कितना कलेक्शन करती है। अब हम बात करते हैं कुछ पॉजिटिव न्यूज के बारे में। तो तेलुगु मीडिया से कुछ न्यूज निकल के आ रहा है कि लियो मूवी का कनेक्शन विक्रम के साथ होने वाला है, ये लगभग कंफर्म है। अगला अपडेट है ना समी रंगा मूवी से कुछ न्यूज निकल के आ रहा है कि इस मूवी में फीमेल लीड रोल के लिए Mirnaa Menon and Jailer movie के एक्ट्रेस आशिका रंगाथा को लिया गया है। अगला अपडेट है सूर्या की नेक्स्ट मूवी से कुछ न्यूज निकल के आ रहा है कि सूर्या पहली बार बॉलीवुड में मूवी करने जा रहे हैं। इस मूवी को डायरेक्ट करेंगे करना। इस मूवी का बजट लगभग 500 करोड़ का होने वाला है और ये मूवी दो पार्ट में रिलीज होगी। इस मूवी के शूटिंग को अगले साल से शुरू किया जाएगा। इस मूवी के डायरेक्टर इस मूवी के शूटिंग के लिए लोकेशन को कश्मीर और लद्दाख में ढूंढ रहे हैं। दस दिनों के अंदर इस मूवी के लोकेशन को फाइनलाइज कर लिया जाएगा। अगला अपडेट है ध्रुव सरजा की आने वाली दो मूवी से। आज ध्रुव सरजा के बर्थडे पर उनकी आने वाली movie KD the devil and Martin से दो नए पोस्टर को रिलीज किया गया है। दोनों ही पोस्टर को आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। आपको कौन सा पोस्टर सबसे ज्यादा अच्छा लग रहा है हमें कमेंट पर बताना। बात करें मार्टिन मूवी के रिलीज डेट के बारे में तो ये मूवी दिसंबर के महीने में रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब दिसंबर के महीने में सलार और डंकी मूवी रिलीज हो रही है, तो शायद ये मूवी हमें अगले साल देखने को मिल सकती है। अभी इस मूवी के नए रिलीज डेट को ऑफिशियली अनाउंस नहीं किया गया है। अगला अपडेट है भगवंता केसरी मूवी से। इस मूवी के ट्रेलर को 8 अक्टूबर को रिलीज कर दिया जाएगा और ये मूवी आपको 19 अक्टूबर को देखने को मिल जाएगी तेलुगु लैंग्वेज में थिएटर्स में। इस मूवी के हिंदी वर्जन के बारे में अभी कोई भी अनाउंसमेंट नहीं हुआ है। अगला अपडेट है Hanuman movie से। इस मूवी के डायरेक्टर ने ट्विटर पर यह पोस्ट किया है, आप अपने स्क्रीन पर देख लीजिए। उन्होंने कहा है कि अब वो Hanuman movie के कलर ग्रेडिंग को शुरू कर चुके हैं। Hanuman movie आपको अगले साल 12 जनवरी को देखने को मिल जाएगी हिंदी के साथ और भी लैंग्वेजेस में थिएटर्स में। अगला अपडेट है टाइगर नागेश्वर राव मूवी से। इस मूवी के हिंदी ट्रेलर को आरकेडी स्टूडियोज के यूट्यूब चैनल पर रिलीज कर दिया गया है और इस ट्रेलर में रवि तेजा ने अपने लिए खुद आवाज दी है। लगभग सभी कैरेक्टर ने अपने लिए खुद ही आवाज दी है। ये मूवी आपको 20 अक्टूबर को देखने को मिल जाएगी हिंदी के साथ और भी लैंग्वेजेस में थिएटर्स में। बात करें ट्रेलर के बारे में तो मुझे ट्रेलर अच्छा लगा और सभी ऑडियंस को भी ट्रेलर अच्छा लग रहा है। आपको कैसा लगा हमें कमेंट पर बताना। अगला अपडेट है रामायण मूवी से। कुछ न्यूज है कि इस मूवी में राम के रोल के लिए रणबीर कपूर को फाइनल कर लिया गया है और सीता के रोल के लिए साई पल्लवी को फाइनल कर लिया गया है। और न्यूज ये भी है कि इस मूवी में आपको यश रावण के रोल में दिखाई दे सकते हैं, लेकिन यश का रोल अभी पूरी तरह से कंफर्म नहीं हुआ है। इस मूवी को डायरेक्ट कर रहे हैं Dangal movie and Chhichhore movie के डायरेक्टर नितेश तिवारी। इस मूवी के लिए कौन कौन एक्साइटेड है हमें कमेंट पर बताना। अगला अपडेट है अजीत कुमार सर की मूवी विद्या मार्ची से। इस मूवी के शूटिंग को शुरू कर दिया गया है और कुछ न्यूज है कि अब इस मूवी की शूटिंग लगातार तीन महीने चलने वाली है। इस मूवी के मेकर्स इस मूवी को अगले साल समर में रिलीज करने का प्लान कर रहे हैं। घोस्ट मूवी का हिंदी ट्रेलर आ चुका है। ये मूवी आपको 20 अक्टूबर को देखने को मिल जाएगी हिंदी के साथ और भी लैंग्वेजेस में थिएटर्स में। कटरीना कैफ एंड विजय सेतुपति की मूवी मैरी क्रिसमस के रिलीज डेट को चेंज कर दिया गया है। अब यह मूवी आपको 8 दिसंबर को देखने को मिलेगी हिंदी लैंग्वेज में थिएटर्स में।
अब हम बात करते हैं skanda movie के बारे में। इस मूवी का OTT release date बताने से पहले हम इस मूवी के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। इस मूवी का आठ दिनों का total world wide share collection हो चुका है 31.96 करोड़। इस मूवी ने अपने बजट का 69% रिकवर कर लिया है। इस मूवी का बजट है 46 करोड़। इस मूवी को बॉक्स ऑफिस पर हिट होने के लिए 47 करोड़ का शेयर कलेक्शन करना होगा। अब हम बात करते हैं इस मूवी के OTT release के बारे में। तो कुछ न्यूज निकल के आ रहा है कि ये मूवी आपको इसी महीने के 27 तारीख को देखने को मिल सकती है हिंदी के साथ और भी लैंग्वेजेस में डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर। अगला अपडेट है चीता मूवी से। ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर बहुत ही अच्छा कलेक्शन कर रही है। इस मूवी के शोज लगभग हाउसफुल जा रहे हैं। ये मूवी बहुत ही जल्द बॉक्स ऑफिस पर हिट हो जाएगी। अगला अपडेट है बबल गम मूवी से। इस मूवी में आपको दो नए एक्टर देखने को मिलेंगे। इन्होंने इससे पहले कोई भी मूवी नहीं की है। इस मूवी के फास्ट लुक पोस्टर को आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं और इस मूवी के टीजर को 10 अक्टूबर को रिलीज किया जाएगा। इस मूवी के डायरेक्टर हैं रविकांत पिरपू।